तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल करियर पॉइंट और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाएँ।
कैसे हो आप सभी? करियर पॉइंट में आप सभी का स्वागत है। मैं अंशुल, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि डेली हम पॉलिटी के लेक्चर पढ़ते हैं शाम को छः बजे। तो हम आज लेकर आए हैं जो जो हमारी तीसरी सीरीज है उसका तीसरा पार्ट, यानी कि जो salient features of the constitution है उसका हम तीसरा पार्ट आज लेकर आए हैं आपके लिए। तो चलिए आज का लेक्चर जो है वो शुरू करते हैं हम। तो सबसे पहले इसमें क्या है, हमारे क्या चल रहे थे, जो फीचर्स वगैरह थे वो Constitution के वो चल रहे थे। हमने दो पार्ट किए हैं, अभी तक हम आठ फीचर्स कर चुके हैं जो Constitution है हमारा उसके salient features कर चुके हैं। तो नौवां जो है वो है कि directive principles of state policy, यानी कि D P S P. They are enumerated in part four of the constitution. कि भाई मतलब कितने हैं, जो हमारा पार्ट फोर्थ है Constitution का उसमें इनको डाला गया है जो डी पी एस पीज हैं। They can be classified into three broad categories. तो वो तीन तरह से जो हमारे जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं, जिस तरह से स्टेट पॉलिसी का मतलब क्या हो गया, डी पी एस पी का मतलब है कि जो स्टेट को बताए गए हैं, जो सेंटर है, जो गवर्नमेंट है, उसको ये बताया गया है कि भी आपको इन प्रिंसिपल्स पे काम करना है ताकि जो देश का विकास हो सके, लोगों का, जनता का विकास हो सके। तो उसमें क्या क्या जो उन्होंने तीन कैटेगरीज जो उन्होंने डिवाइड की हैं, socialistic, Gandhian and liberal intellectual. तो सोशलिस्टिक का मतलब हो गया समाजवादी, मतलब समाज को, को मायने रखते हुए, समाज को ध्यान रखते हुए, ताकि जो है समाज का विकास है वो प्रगति हो, उसको प्रगति मिल सके और एक तरह से जो समाज है वो एक अपनी जो देश है, समाज है, उसको जो विकास हो सके और वो अपनी दुनिया में, पूरी दुनिया में अपना नाम रोशन कर सके। और गांधीवादी, गांधीवादी का मतलब गांधीवादी में क्या हो गया, अभी नो अहिंसा है, आत्मनिर्भरता है और इस तरह के जो गांधीवादी विचार हैं उनके ऊपर जो कैटेगरीज हैं। और थर्ड कैटेगरी क्या है, जो लिबरल इंटेलेक्चुअल हैं, तो भी जो मतलब उदारवादी हैं और बौद्धिक जो कैटेगरी है उसमें जो डी पी एस पीज हैं, प्रिंसिपल्स हैं, उनको ध्यान में रखते हुए जो तीसरा कैटेगरी बनाई गई है लिबरल इंटेलेक्चुअल की। तो नेक्स्ट क्या है कि जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर हैं उन्होंने क्या था कि जो डी पी एस पीज हैं is a novel feature of the Indian constitution, कि वो मतलब क्या है कि एक तरह से जो भारतीय संविधान है, जो डी पी एस पीज हैं, राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत, वो एक उपन्यास की विशेषता होती है। जैसे कि मतलब एक तरह से नोवल फीचर, नोवल फीचर का मतलब होता है जो उपन्यास होता है, नोवल कहते हैं जिसे, उसका एक तरह से जैसे फीचर होता है नोवल का, उसी तरह से जो डी पी एस पीज है वो क्या है indian Constitution की एक तरह से जो नोवल फीचर है indian Constitution का। तो directive principle of are meant for promoting the ideal of social and economic democracy, की भी जो सामाजिक है और आर्थिक है वो लोकतंत्र, उसको एक तरह से प्रमोट करने में आइडियल जो समाज है, आइडियल समाज है, आइडियल आर्थिक लोकतंत्र है, उसको प्रमोट करने में जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल है उनका काफ़ी एक अच्छा रोल होता है। They seek to establish a welfare state in India. तो क्या है कि जो एक तरह से जो मान लो वेलफेयर स्टेट की तरह वो काम करते हैं, ताकि जो देश है, जो सरकार है, देश की जो सेंटर की सरकार होगी या फिर जो स्टेट की सरकार होगी, वो जो कल्याणकारी कार्यों में ही अपना जो है वो समय और पैसा वो करे, लगाए। और ये नहीं है कि भी जैसे कुछ भी रूल बना दिया अपनी मर्जी से, जो भी रूल होगा वो Constitution के हिसाब से होगा और डीपीएसपी को ध्यान में रखकर होगा, लोगों के हित के लिए, देश के हित के लिए जो भी होगा फैसला लिए लेना होगा उनको, वो ऐसे लेना पड़ेगा। Unlike the fundamental rights, directive principle are non justiciable in nature. ये कह रहा है कि जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं वो जैसे कि आप फंडामेंटल राइट, अगर आपका फंडामेंटल राइट क्या होता है, हनन होता है उसका, तो आप क्या कर सकते हो, जो कोर्ट में जा सकते हैं और कोर्ट उसमें फिर आपको जस्टिस दिलवाएगी, जो न्याय है वो आपको मिलेगा। लेकिन जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल है वो ऐसा कुछ नहीं है, वो जस्टिसेबल नहीं है, क्योंकि वो सिर्फ वो एनफोर्सेबल नहीं है, वो सिर्फ एक तरह से जो निर्देश है कि भी आपको इन इन निर्देशों पे पालन करना है, कोई कंपलसरी नहीं है। ये नहीं है कि भी आप मान लो आपने अगर सरकार ने कुछ जो जनता के बजाय उन्होंने इंडस्ट्रियल के जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं उनके के बारे में ज़्यादा सोचा कि भी उससे क्या होगा, democracy बढ़ेगी, तो ऐसा कुछ नहीं है कि भी मतलब जो ये सिर्फ एनफोर्सेबल नहीं है, ये सिर्फ एक निर्देश है कि भी सरकार को इनका पालन करना चाहिए, ज़रूरी नहीं है लेकिन पालन करना चाहिए, ये लिखा गया है वहाँ पे। तो ये जो कोर्ट है उनके द्वारा एनफोर्सेबल नहीं है। तो constitution itself declare that these principles are fundamental in the governance of the country. तो ये जो गवर्नेंस है, गवर्नेंस के बिहाफ पे ये प्रिंसिपल्स क्या है, फंडामेंटल हैं, and it shall be the duty of the state to apply this principle in making laws. तो क्या करा कि जो ये प्रिंसिपल वगैरह हैं, डी पी एस पीज हैं, उनको जो ध्यान में रखना ज़रूरी है। कब, जब कोई भी ला, नया ला और नया ला, नया कानून बना रहे हो, तो उस टाइम पे ये जो स्टेट है, स्टेट यानी कि यहाँ पे क्या हो गया, जो राष्ट्र है, देश है, जो सरकार है वहाँ की, उसको ये चीज़ ध्यान में रखनी पड़ेगी कि जो डी पी एस पीज़ हैं उनका एक तरह से पालन हो। तो ये कंपलसरी नहीं है, लेकिन इनको सरकार के लिए ये कंपलसरी कि भी आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा, लेकिन एनफोर्सेबल नहीं है ये। Hence they impose a moral obligation. Moral obligation का मतलब क्या हो गया कि भी ये जो एक मौलिक जो सिद्धांत है, इसके ये क्या करते हैं, जो नैतिक दायित्व है, एक तरह से दायित्व है, ऑब्लिगेशन है, किसके ऊपर, जो सरकार है, जो स्टेट है, उसके ऊपर, on the state authorities of their for their application. कि भी मतलब मॉरल का उत्तर क्या मतलब अपने जो अंदर से आवाज़ आती है, नैतिक जो ऑब्लिगेशन है, नैतिक दायित्व है, तो वो चीज़ ये ऊपर उनके सरकार के ऊपर थोपते हैं कि भी आपको इनका पालन करना है, कोई भी नया लॉ बनाते वक्त, कोई भी नया जो कानून है वो पारित करते वक्त। तो but the real force behind them is political, that is public opinion. तो सबसे ज़्यादा, लेकिन ये क्या है, सिर्फ ये एक ऑब्लिगेशन है, ये सिर्फ इम्पोज करते हैं, लेकिन ये जो असली फोर्स है वो कौन है, पॉलिटिकल है, यानी कि राजनीतिक है, यानी कि जनता की एक तरह से राय है, पब्लिक की ओपिनियन। अगर पब्लिक चाहती है कि भी ये कानून बने तो सरकार को वो कानून बनाना पड़ेगा, अगर वो मतलब देश के लिए और जो पब्लिक है उसके लिए मतलब काफ़ी ज़रूरी है और उसके विकास में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान दे सकता है, तो सरकार को वो कानून बनाना चाहिए। तो पब्लिक ओपिनियन काफ़ी मायने रखता है।
In the Minerva Mills case जो 1980 में मिनर्वा केस 12 था, उसमें क्या था, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो Indian Constitution है is found on the bedrock of balance between fundamental right and directive principle, कि जो अपना संविधान है, भारत का संविधान है, सुप्रीम कोर्ट ने मिनर्वा मिल्स केस 12 जो 1980 में केस हुआ था, तो उसमें कहा था कि जो हमारा संविधान है वो एक, इस एक चीज़ पर टिका है कि भी एक साइड तो क्या फंडामेंटल राइट है और एक साइड डीपीएसपी, तो उनके बीच में हमें बैलेंस बना के रखना पड़ेगा अगर अपने देश को विकास की तरफ लेके जाना है, जनता की जो जनता को एक विकास की तरफ लेके जाना है, उनकी जो सारी सुविधाएं हैं उनको पूरा करना है, तो हमें क्या है जो मौलिक अधिकार है और निर्देशक सिद्धांत यानी कि डीपीएसपी हैं उनके बीच में एक संतुलन बनाने की कोशिश करनी चाहिए और संतुलन बनाना चाहिए। नेक्स्ट क्या है, फंडामेंटल ड्यूटीज़। तो अभी तक हम फंडामेंटल राइट पढ़ चुके हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज़ पढ़ेंगे भी, उसके पहले हम पढ़ चुके हैं डीपीएसपीज। तो फंडामेंटल ड्यूटी क्या है कि भी एक जो नागरिक है, कोई भी नागरिक है, सरकार है, उसकी देश के प्रति कुछ ड्यूटी बनती है। अगर उसका कुछ राइट है तो उसकी कुछ ड्यूटी भी है, उसके अगर मान लो कुछ उसको अधिकार मिले हुए हैं तो उसको कुछ कर्तव्य भी हैं जो उनको पालन करने हैं, वो क्या कुछ है उसमें देख लेते हैं। तो जो पार्ट फोर ए है, अभी डीपीएसपी कहते हैं पार्ट फोर में थे, तो जो पार्ट फोर ए है उसमें लिखा गया है कि सिर्फ ओनली वन आर्टिकल है उसमें, सिर्फ आर्टिकल फिफ्टी वन ए जो बताता है कि हमारे जो जो सिटीजन्स हैं देश के, उसको ग्यारह जो वो हैं इलेवन फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं वो उनको पूरी करनी है। तो वो ग्यारह ड्यूटीज़ वगैरह के बारे में उसमें बताया गया है। The fundamental duties serve as a reminder to the citizen that while enjoying the rights they also have quite conscious of duties they owe to their country. कि भी ये है कि भी आप ये मत पूछिए कि देश ने आपके लिए क्या किया है, आप ये बताइए कि देश आपने देश के लिए क्या किया है। तो अगर देश ने आपको कुछ सुविधाएं दे रखी हैं, कुछ ड्यूटीज़ राइट्स दे रखे हैं, कुछ राइट्स को आप इंजॉय कर रहे हैं, तो आपका ये भी कर्तव्य बनता है कि उसके देश के प्रति कुछ ड्यूटीज़ हैं, कुछ कर्तव्य हैं, वो भी आप निभाएँ। तो ये सिटीजन्स के लिए एक रिमाइंडर है, एक तरह से क्या है, रिमाइंडर है उनको कि भी आपको अगर अधिकार ले रहे हैं आप कोई अधिकार, तो उसके प्रति क्या है, कोई भी अगर मान लो आप कोई भी इंजॉय करते हैं ड्यूटी राइट हो गया कोई या फिर कोई भी सर्विस, तो आपकी उसके प्रति कुछ ड्यूटी भी बनती है, देश के प्रति कुछ ड्यूटी बनती है, वो सबको जो सिटीजन है उनको सबको अपने दिमाग में बैठा के रखना चाहिए ये चीज़। They also have quite conscious of duties they owe to their country, their society and to their fellow citizens. तो ये ड्यूटीज़ किसके किसके प्रति हैं, जो कंट्री हो गया, देश के प्रति, समाज के प्रति और जो अपने साथी नागरिक हैं कि भाई जो आपस में साथ में नागरिक हैं उनको के प्रति भी उनकी कुछ ड्यूटीज़ बनती हैं, देश के प्रति भी ड्यूटी बनती हैं और पूरे समाज के प्रति भी उनकी कुछ ड्यूटीज़ बनती हैं। तो like the directive principle duties are also non justiciable. तो ये भी ये क्या है, ये भी कोर्ट के थ्रू एनफोर्सेबल नहीं है, इनका भी क्या है जो गैर न्याय संगत है, मतलब इनका के भी जस्टिस नहीं मिल सकता अगर मान लो कोई आपके प्रति जो ड्यूटीज़ हैं देश के प्रति वो ड्यूटीज़ फॉलो नहीं कर रहा है और उनको तो ये सिर्फ एक क्या है, ये बताई गई है कि भी आपको कुछ ये चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए। The original constitution did not provide for the fundamental duties. तो जो ओरिजिनल Constitution था उसमें ये ड्यूटीज़ वगैरह प्रोवाइड नहीं की गई थी। These were added during the operational of internal internal emergency 1975 to 76 by the forty second amendment constitutional amendment act of 96 on the recommendation of Swaran Singh committee. तो आपको पता है जैसे कि फोर्टी सेकंड जो अमेंडमेंट था वो क्या था कि उसको एक तरह से मिनी Constitution भी कहते हैं, क्योंकि उसमें तकरीबन ज़्यादा से ज़्यादा काफ़ी जो Constitution है उसमें चेंज कर दिया गया था, तो इसलिए उसको मिनी Constitution भी एक तरह से कहा जाता है। तो जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं वो ओरिजिनल Constitution जब 1949 में बनकर तैयार हुआ था तो उसमें ये ड्यूटीज़ वगैरह का मेंशन कहीं पर नहीं किया गया था, लेकिन इमरजेंसी जिस टाइम पर लगाई गई 1975 से 77 के टाइम पे, तो उस टाइम पे जो प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी, उन्होंने इसमें कुछ ड्यूटीज़ वगैरह ये थे जो हम आज देखते हैं आर्टिकल फोर जो फिफ्टी वन ए है उसके तहत जो ग्यारह ड्यूटीज़ लिखी गई हैं ये इमरजेंसी के टाइम पे जो डाली गई थी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में। और ये किसके रिकमेंडेशन पे डाली गई थी, जो स्वर्ण सिंह कमेटी बनाई गई थी एक उस टाइम पे, तो उसने उन्होंने रिकमेंड की थी कि भी कुछ फंडामेंटल ड्यूटीज़ भी होनी चाहिए, अगर सिटीजन्स को कुछ फंडामेंटल राइट्स मिल रहे हैं तो उनको ड्यूटीज़ भी कुछ निभानी चाहिए। तो उनके बारे में कहाँ कहाँ लिखा गया है, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट में डाला गया था। नेक्स्ट क्या है कि एटी सिक्स Constitutional अमेंडमेंट एक्ट है दो, दो हज़ार दो का, उसमें एक मोर फंडामेंटल ड्यूटी डाली गई थी। पहले क्या थी, दस थी, तो अभी क्या हो गई थी, एक और फंडामेंटल ड्यूटी डाली गई थी कि जो आर्टिकल फिफ्टी वन ए के अंदर के है, तो to provide opportunity for education to his or child or ward between the age of six and fourteen years. कि भी जैसा कि आपको पता है कि जो राइट टू एजुकेशन एक्ट आया था तो उसमें क्या कहा गया था, उसके तहत अभी जो एटी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट उसी के को मद्देनज़र रखते हुए बनाई गई थी। उसमें कहा गया था कि भी आपका ड्यूटी बनती है कि आपका बच्चा अगर मान लो छः साल से चौदह साल तक का है तो आपको उसको अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करनी है ताकि वो पढ़ सके, लिख सके, स्कूल जा सके। बनती है हर पेरेंट की, की और या कोई गार्डियन है किसी बच्चे का, तो कि भी उसके जो बच्चा है उसको क्या कर सके, जो अपॉर्चुनिटीज़ है प्रॉपर अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जा सके एजुकेशन को लेकर के। नेक्स्ट क्या है, इलेवेंथ जो हमारा जो ये है फीचर है उसमें क्या है, एक सेकुलर स्टेट। सेकुलर का मतलब होता है कि धर्मनिरपेक्ष, की भी सभी धर्मों को मानने वाला। जैसे पाकिस्तान है वो क्या है, एक मुस्लिम मुस्लिम देश है, तो उसको उन्होंने अपने जैसे संविधान में कह रखा है कि हमारा देश पूरी तरह से मुस्लिम है, लेकिन इंडिया ने ये नहीं कह रखा। इंडिया ने कह रखा है कि धर्मनिरपेक्ष राज्य है हमारा, सभी धर्मों को बराबर क्या दिया जाता है, यहाँ पे महत्व दिया जाता है और सभी धर्मों को बराबर अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। तो ये सब कहाँ लिखा गया है, Constitution ऑफ इंडिया में लिखा गया है कि इंडिया क्या है, एक जो सेकुलर स्टेट है, एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। Hence it does not uphold any particular religion as the official religion. कि भी ये मतलब ये क्या है, इंडिया स्टेट है, जो इंडिया राज्य है, इंडिया है देश हमारा भारत, उसमें क्या कहा गया कि ये इसके अंतर्गत ये नहीं कहा, कोई भी ऐसा धर्म नहीं माना गया जैसे कि भी जिसको एक ऑफिशियली जो धर्म है देश का धर्म मान लिया जाए, तो ऐसा कुछ नहीं है, वो सभी धर्मों को बराबर महत्व देता है, इसलिए धर्मनिरपेक्ष राज्य है। सभी धर्मों को, जैसे कि पाकिस्तान है, वहाँ क्या है, मुस्लिम देश है, तो उसमें उन्होंने अपना जो धर्म है ऑफिशियल धर्म बना रखा है मुस्लिम। इस तरह जो सऊदी अरब के जो देश हैं तो वहाँ पे भी क्या है, जो मुस्लिम है वहाँ पे जो उनका मुस्लिम धर्म है उसको क्या बनाया गया है, जो ऑफिशियल रिलीजन है of their state. A secular state claims to treat all its citizens equally regardless of religion and claims to avoid preferential treatment for a citizen for a particular region over the other region. तो क्या कह रहा है कि जो मतलब देश है, जो सेकुलर स्टेट होता है, कोई भी मान लो धर्मनिरपेक्ष राज्य है, तो वो अपने सभी नागरिकों के लिए क्या करता है कि बिना कि ये जाने की भी धर्म है आपका कौन सा धर्म है कौन सा नहीं है, आपका हिंदू धर्म है, मुस्लिम धर्म है, सिख है, ईसाई है, आपको क्या कहता है प्रॉपर जो इक्वल है अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो प्रोवाइड करता है और बिना किसी प्रेफरेंस के भी किसी एक रीजन से किसी एक धर्म को प्रेफरेंस नहीं देता है। वो पूरे देश में सभी सिटीजन्स को, चाहे वो किसी भी धर्म के हों, regardless of their religion, proper opportunities, proper जो ट्रीटमेंट है वो इक्वली प्रदान करता है। तो नेक्स्ट क्या है कि true secular state should steadfastly maintain national governance without influence from religious factions. तो क्या है कि जो मतलब जो अगर मान लो कोई स्टेट है जो ट्रू ट्रूली सच्चे दर, सच्ची तरह से धर्मनिरपेक्ष है, तो उसमें क्या है जो सरकार है, जो गवर्नेंस है, वो क्या करती है कि बिना किसी की रिलीजन, जो मान लो रिलीजियस इम्पैक्ट के भी अपने अपने अंदर के भी कोई ये नहीं है कि भी किसी एक धर्म के लिए प्रॉपर काम करे और दूसरे धर्मों को पीछे छोड़ दे, तो ऐसा कुछ नहीं। धार्मिक जो गुटों के प्रभाव के, के बिना जो राष्ट्रीय शासन है वो बनाए रखना चाहिए, जो वो क्या है इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए, उसमें किसी भी तरह का रिलीजियस इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए। Separation of church and state, तो चर्च और स्टेट का क्या होना चाहिए, अलग अलग होने चाहिए दोनों। चर्च क्या है, चर्च का मतलब क्या हो गया यहाँ पे कि भी धर्म हो गया चर्च का मतलब यहाँ पे, और स्टेट का मतलब हो गया जो गवर्नमेंट है। तो जो गवर्नमेंट है और धर्म है उसको अलग अलग रखना चाहिए धर्म गवर्नेंस के टाइम पे कि भी अगर मान लो कोई हिंदू है, जो प्राइम मिनिस्टर है या राष्ट्रपति है, तो उसको हिंदू अपना हिंदू है तो वो हिंदू अपने घर पे रहे भी, भी मतलब कि बाहर उसको गवर्नेंस है जो उसमें अपना हिंदू धर्म नहीं, उसमें ये हर हर फैसला हिंदू धर्म को लेकर नहीं सोचना चाहिए। जो फैसला लेने चाहिए वो क्या सोचना चाहिए, जो पूरे जो देश है सेकुलर देश की तरह जो भी सारे जो अपने धर्म है सबको मायने रखते हुए, सबको बराबरी का अधिकार देते हुए जो है फैसले वो लेने चाहिए। उनमें कोई भी अपना जो पर्सनल है रिलीजियस जो फैक्शंस है वो नहीं आने चाहिए, इन्फ्लुएंस नहीं आना चाहिए उनका। तो क्या है, what is the negative concept of secularism. Negative concept क्या होता है कि जो वेस्टर्न कंसेप्ट ऑफ सेकुलरिज्म है connotes a complete separation between religion and the state. तो क्या करता है कि जो वेस्टर्न है, वेस्टर्न देश कौन से हो गए, जैसे यूरो, यूरोप हो गया, तो वहाँ पे क्या है कि जो चर्च है, चर्च यानी कि एक तरह से रिलीजन एंड स्टेट यानी कि जो पॉलिटिक्स है उसको पूरी तरह से जो अलग रखा गया है। तो पूरी एक बीच में पूरी एक सेपरेशन बनाई गई है, अलग अलग दोनों को अलग अलग कहा गया है कि भी स्टेट है जो वो अपने चर्च के मामलों में दखल नहीं देगा और चर्च क्या है जो स्टेट के मामलों में दखल नहीं देगा। इन धर्म है, धर्म को धर्म की तरह देखे जाएंगे और जो स्टेट है गवर्नेंस है उसमें धर्म का कोई भी आपस में क्या नहीं होगा, रिलेशन नहीं होगा, कोई भी एक, एक तरह से क्या होगी, एक दीवार होगी दोनों के बीच में कि भी एक लिमिट है कि भी सरकार के पक्ष, सरकार के बीच में धर्म अपना टांग नहीं अड़ा सकता और टांग जो सरकार है वो धर्म के मामले में कुछ नहीं कह सकती, ना ही उनको आ, किसी चीज़ एक, एक धर्म को प्रमोट कर सकती है। What is the positive side of जो कंसेप्ट सेकुलरिज्म का, वो पॉजिटिव क्या है? इंडियन Constitution Constitution है वो क्या करता है, embodies the positive concept of secularism. तो पॉजिटिव कंसेप्ट में क्या करता है कि जो giving equal respect to all religions और प्रोटेक्टिंग ऑल रिलीजन्स इक्वली। तो क्या है कि जो नेगेटिव साइड है उसमें क्या कह रहा है कि जो मतलब धर्म है, धर्म का कोई लेना देना नहीं है, जो जो राज्य है, स्टेट है, यानी कि गवर्नमेंट है, और जो गवर्नमेंट का कोई लेना देना नहीं है, देना नहीं है किससे, धर्म से। लेकिन indian Constitution में क्या कहा है कि जो एक पॉजिटिव तरह से लिया गया है कि भी जो सरकार है वो सभी धर्मों को प्रॉपर अपॉर्चुनिटीज़ देगी, प्रॉपर प्रोटेक्शन देगी, सभी धर्मों को इक्वल प्रोटेक्शन देगी। नेगेटिव कंसेप्ट में क्या कहा है कि जो इनएप्लीकेबल है indian Constitution में सिचुएशन, क्योंकि यहाँ पे क्या है सोशली मल्टी रिलीजियस, ताकि क्योंकि बाहर क्या होता है जैसे वेस्टर्न साइड है वहाँ पे मेनली एक ही धर्म है जो जो क्रिश्चियनिटी है वही है सिर्फ एक धर्म, इसलिए उन दोनों को अलग अलग रखा जाएगा। लेकिन ये चीज़ भारत में नहीं मायने रखेगी, नहीं काम आएगी, क्योंकि यहाँ भारत में क्या है अनगिनत जो कई सारे धर्म है, मल्टी रिलीजियस है, जो भारत हमारा देश है, क्योंकि इसमें यहाँ पे हिंदू है, मुस्लिम है, धर्म है, सिख है, ईसाई है, जैन है, बुद्धिज्म है, कितने धर्म है, बहुत सारे धर्म है। तो हर एक धर्म को अलग अलग क्या दिया है, सबको एक प्रोटेक्शन दी गई है, equal protection and equal respect to all religions. The following provisions of the constitution reveal the secular character of Indian state. तो जो अभी अब पढ़ पढ़ाने वाले हैं तीन चार जो प्रोविजंस हैं उनमें प्रावधानों में देखा गया है कि भी जो सेकुलर स्टेट है उसका कैरेक्टर कैसा करेक्टर है हमारे इंडियन स्टेट का। तो देख लेते हैं जो पहला टर्म क्या है, secular was added to the preamble of the Indian constitution by forty second amendment. तो जो फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट है जिसको मिनी संविधान कहा जाता है, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में इसको जोड़ा गया था। तो इसमें जो सेकुलर टर्म है वो जोड़ी गई थी प्रियम्बल में, जो प्रियम्बल है हमारी प्रस्तावना है हमारे संविधान की, उसमें जोड़ा गया था। नेक्स्ट क्या है, the preamble secures all the citizens of India liberty of belief, faith and worship. की भी जो लिबर्टी ऑफ बिलीफ, बिलीफ भी कौन सा भी धर्म मान सकते हो आप, फेथ किसी भी धर्म में विश्वास रखते हो आप, रख सकते हो, और थर्ड है वर्शिप, वर्शिप यानी पूजा, किसी भी धर्म को पूजा कर सकते हो। तो ये चीज़ क्या दी गई है प्रियम्बल में, ये चीज़ सिक्योरिटी दी गई है, इस इस सिक्योरिटी हर सिटीजन को दी गई है कि भी आप कोई भी धर्म मान सकते हो, उसकी पूजा कर सकते हो या उसको उसमें विश्वास रख सकते हो, वो आपके ऊपर है कि आपको किसको कौन सा धर्म मानना है। इसमें कोई भी जो सरकार है वो आपको ऊपर प्रेशराइज नहीं करेगी, या फिर कोई भी और कोई भी मतलब सरकार या हो या फिर कोई और सिटीज़न हो, वो आपको प्रेशराइज नहीं कर सकता कि आप ये धर्म अपनाओ। हर सिटीज़न अपना अलग क्या है सिक्योरिटी मिल रही है उसको कि भी वो अपना अपना धर्म अपने आप चुन सकता है और उसकी क्या कर सकता है, वर्शिप कर सकता है।
नेक्स्ट है state shall not deny to any person equality before the law और equal protection of the law. कि भी जो कानून है उसके सामने कोई जो राज्य है, जो गवर्नमेंट है, वो किसी भी पर्सन को क्या नहीं, क्या नहीं कर सकती, इक्वालिटी डिनाई नहीं कर सकती कि भी आप दूसरे धर्म से हो, आपको हम इतनी इक्वालिटी नहीं देंगे, आप ये, आपको ये, ये अवसर अपॉर्चुनिटीज हम नहीं प्रोवाइड करेंगे। तो सबको क्या मिलेगा, इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलेगी और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ। कि भी लॉ के सामने ये नहीं है कि भी तुम मुसलमान हो तो तुमको हम जेल में डाल देंगे, ऐसा नहीं है। सबको इक्वल प्रोटेक्शन मिलेगी, हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है, ईसाई है, सबको क्या है, इक्वल प्रोटेक्शन मिलेगी बिफोर द लॉ। फोर्थ क्या है, state shall not discriminate against any citizen on the ground of religion. तो ये मैंने बता दिया कि जो ग्राउंड है रिलीजन के धर्म के आधार पर किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलेगी हर सिटीजन को in matter of public employment की भी। अगर मान लो कोई नौकरी लिखड़ी है तो उस पर उतना ही अधिकार एक हिंदू सिटीजन का होगा जितना अधिकार एक मुस्लिम का है, और इतना ही अधिकार क्या होगा जो दूसरे जो धर्म है, सिख हैं, ईसाई हैं, सबको इक्वल प्रोटेक्शन मिलेगी, इक्वल जो अपॉर्चुनिटीज़ है वो मिलेगी। All person are equally entitled to freedom of conscience and the right to freely profess, practice and propagate. तो क्या कह रहा है कि मतलब जो कोई भी व्यक्ति है वो क्या कर सकते हैं, समान रूप से जो, जो अपना धर्म है उसको प्रोपगेट कर सकते हैं, प्रोफेस कर सकते हैं। किसी भी धर्म को क्या पेश करना भी, किसी के सामने भी कोई, कोई संगठन बनाना है या किसी का प्रचार करना धर्म का या किसी प्रैक्टिस करना कोई धर्म, तो उसमें क्या है, सब जो सभी सिटीजन हैं, सभी इंडियन के सिटीजन हैं, उनको इक्वल एंटाइलिटी इक्वल मिले गए हैं, फ्रीडम मिली है इक्वल कि भी सभी अपना अपना धर्म प्रोपगेट कर सकते हैं, प्रोफेस कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। नेक्स्ट है, एवरी रिलीजन डिनोमिनेशन और any of its sections shall have the right to manage its religion. Religious affair का मतलब क्या है भाई, कोई भी धर्म है, मान लो वो अपना रिलीजियस अफेयर है, कोई, कोई इसको कुछ बना, कुछ त्यौहार मनाना है या कोई कुछ सम्मेलन करना है, तो उसमें क्या है, हर जो रिलीजन है उसको इक्वल जो मिले हैं, डिनोमिनेशन मिली है, हर सेक्शन कोई भी मतलब मान लो अगर धर्म है, हिंदू धर्म है तो वो अपने जैसे जो रामलीला है वो और आयोजित कर सकता है, या फिर जो दशहरा मना सकता है, दिवाली मना सकता है। इसी तरह जो मुस्लिम धर्म है वो अपने क्या कर सकता है, ईद मना सकता है, और भी जो रमज़ान का महीना है वो मना सकता है। ये कि मतलब किसी भी धर्म को कोई भी फोर्स नहीं करेगा कि आप ये चीज़ नहीं करेंगे। अगर कोई भी लॉ अगर के एक धर्म के लिए लागू होता है कि भी कि जो लाउड स्पीकर वगैरह नहीं बजाने हैं, तो वो सभी धर्मों के लिए इक्वल लॉ होगा। ये नहीं है कि भी हिंदू धर्म को कह दिया कि आप लाउड स्पीकर बजा सकते हो, मुस्लिम धर्म को आप नहीं कह रहे, मुस्लिम धर्म को आप रोक रहे हो, तो ऐसा कुछ नहीं है। सभी को क्या मिलेगा, इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। No person shall be compelled to pay any taxes for the promotion of particular religion. ये नहीं है कि भी मतलब मान लो हिंदू धर्म के हिंदू धर्म के को बढ़ावा देने के लिए आप कोई टैक्स लगा दें। जैसे क्या होता था कि जो अकबर था उसके टाइम पे उन्होंने एक मुस्लिम, जो मुस्लिम नहीं होते थे उनके ऊपर टैक्स लगाया जाता था कि आपको ये कर देना है क्योंकि आप मुस्लिम नहीं हो। तो क्या था वो स्पेशल एक जो मुस्लिम रिलीजन है उसको प्रमोशन के लिए, उसके जो बढ़, उसको बढ़ाने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए क्या कर रखे थे, टैक्स वगैरह लगा रखे थे। लेकिन जो Constitution है उसने क्या कर दिया कि भी जो आर्टिकल 27 है उसमें क्या कर दिया गया भी कोई भी पर्सन को, किसी भी पर्सन को कोई ऐसा टैक्स पे नहीं करने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा जो क्या है कि किसी पर्टिकुलर रीजन को प्रमोशन के लिए बनाया गया है, लाया गया है। No religion instruction shall be provided in any education institute maintain by the state. कि भी मान लो कोई राज्य है, जैसे कोई राज्य का सरकारी स्कूल है, कॉलेज है, तो वहाँ पे कोई एक पर्टिकुलर धर्म का पूजा या फिर जो इंस्ट्रक्शन है कोई भी शैक्षणिक संस्थान में धार्मिक निर्देश नहीं दिया जाएगा। तो सबको बराबर जो धर्म है, सभी धर्मों, क्योंकि जो धार्मिक इंस्टीट्यूशन होते हैं, जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन होते हैं सॉरी, उसमें क्या होता है कि हर धर्म के जो बच्चे हैं वो पढ़ते हैं, हर धर्म के तरह के लोग वहाँ पे आते हैं। तो वहाँ पे किसी एक रिलीजन को लेकर के आप इंस्ट्रक्शन नहीं दे सकते कि भी आप मान लो कि आपको बुर्खा नहीं पहनना है, या कह दे कि आपको भी मतलब जो पगड़ी है वो नहीं पहन सकते आप। तो इस तरह से किसी एक रिलीजन को लेकर के आप कोई धार्मिक इंस्ट्रक्शन नहीं दे सकते। नेक्स्ट क्या है कि जो any section of the citizen shall have the right to conserve distinct language, script और कल्चर, कि भी सभी धर्मों को अपनी जो भाषा है, लिपि है या संस्कृति है, उसको बचाने का जो भी वो कर सकता है कि भी कुछ भी मान लो सम्मेलन कर दिया कि भी आज जो हमारी लैंग्वेज का है वो आपस में संगठन करेंगे, सम्मेलन बनाएंगे या फिर इसको प्रोटेक्ट करने के लिए कोई आयोजन करेंगे। तो उस तरह से अगर मान लो कोई भी करना चाहे तो वो कर सकता है, किसी भी सेक्शन का है, किसी भी धर्म का है, तो हर सिटीजन को ये क्या मिले हैं, इक्वल राइट मिले हैं। नेक्स्ट है all minority shall have the right to establish and administration education institute of their choice. तो जो माइनॉरिटी है उनको एक अलग से क्या मिला गया है, राइट दिया गया है कि आप मान लो अगर मान लो किसी तरह किसी जगह पे मान लो 90% या 80% जो हिंदू धर्म है और दूसरा क्या है कि मुस्लिम धर्म है जो 20% लोग हैं, 10% लोग हैं, तो वो क्या कर सकते हैं, अपना जो धर्म धार्मिक इंस्टीट्यूशन है वो खोल सकते हैं ताकि उनका जो माइनॉरिटी है तो उनके उसके ऊपर वो क्या कर सकते हैं, उसके ऊपर कोई रोक नहीं लगेगी कि भी आप तो माइनॉरिटी है, आप अपने धर्म का क्या नहीं खोल सकते, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन नहीं खोल सकते। तो अपनी तरह अपनी चॉइस का क्या खोल सकते हैं, जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है वो खोल सकते हैं। ये किस में लिखा गया है, आर्टिकल नंबर जो 30 है उसमें दिया गया है। नेक्स्ट है जो द स्टेट है shall endeavour to secure for all citizens a uniform civil code. तो यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब क्या है कि हर धर्म के लिए इक्वल जो कानून है वो लगेगा। ये नहीं है कि भी किसी एक धर्म के लिए आप कोई छूट दे दो और दूसरे धर्म को उसमें छूट ना मिले। तो अगर कोई भी कोड बनेगा, सिविल कोड बनेगा, नागरिक संहिता लगेगी तो वो समान नागरिक संहिता मिलेगी। इस यूनिफॉर्म सिविल कोड होगा, हर नागरिक के ऊपर इक्वली अप्लाई होगा। ये नहीं कि भी जो एक धर्म के ऊपर अलग अप्लाई होगा और दूसरे धर्म पर कुछ छुट्टी मिल जाएगी, ऐसा कुछ नहीं। सबको क्या मिलेगा, इक्वल जो सिक्योरिटी है और सबको यूनिफॉर्म सिविल कोड के अंदर लाया जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के लेक्चर में इतना ही। कल हम पढ़ेंगे जो इसका salient features of constitution है उसका पार्ट 4 पढ़ेंगे। तो आज के पार्ट 3 में इतना ही। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और दूसरे बच्चों को भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी पॉलिटी की जो है नॉलेज वो और भी ज़्यादा उनकी डीप हो सके। और जो एग्जाम्स हैं HSSC के हो गए, H S, H P S C के हो गए, SSC होगी या UPSC के भी हो गए, banking एग्जाम्स हो गए, तो हर जगह ये पॉलिटिक्स से पूछे जाते हैं क्वेश्चन, तो उनको भी क्या है उसके नॉलेज हो सके और उनकी नॉलेज को डीप और भी डीप है वो नॉलेज ले सके। तो thank you, thank you very much.